जानिए नरभक्षी राष्ट्रपति के बारे में। इतिहास का सबसे क्रूर राष्ट्रीय अध्यक्ष, जिसे कसाई की संज्ञा तक दी जाती है। राष्ट्रपति पद का जिक्र आते ही सबसे पहले आपके मस्तिष्क में जो नाम आते हैं वे होंगे doctor A P J Abdul Kalam, Shri Ramnath Kovind, Bill Clinton, Xi Jinping, George Bush, Barack Obama, Donald Trump, Cyril Ramaphosa, Pervez Musharraf या फिर अशरफ गनी। इन सबको अपने देश के प्रति कर्तव्यों का पालन करने के लिए सभी सम्मान की नज़र से याद रखते हैं। लेकिन ये कहानी एक ऐसे राष्ट्रपति की है जिसको आप एक ऐसे क्रूर व अत्याचारी के रूप में याद रखेंगे। ये राष्ट्रपति मुसोलिनी तथा हिटलर से भी कई कदम आगे था। हिटलर तथा मुसोलिनी के अत्याचारों को किसी तरह ठीक भी बताया जा सकता है कि वर्साई की संधि के कारण उन्हें ये कदम उठाने के लिए मजबूर होना पड़ा, लेकिन 1971 से 1978 तक युगांडा के राष्ट्रपति रहे idi amin की निरंकुशता को देखकर आप भी कह उठेंगे कि यह तो दैत्य की ही कोई औलाद थी जिसने बिना किसी कारण के सभी को पीड़ाओं के सागर में ढकेल दिया था। इसके अवगुणों की सूची इतनी लंबी है कि आप कह उठेंगे कि भगवान ने सारे के सारे अवगुण इसी के हिस्से में डाल दिए। idi amin का जन्म युगांडा के कोबोको शहर में हुआ था। उसे सेना के एक अफसर के रूप में काफ़ी प्रशंसा मिली। फील्ड मार्शल से कमांडर इन चीफ तक वह पहुंचा। इसके बाद 1971 में सेना द्वारा तख्ता पलटकर राष्ट्रपति मिल्टन अबोट को हराकर उसने सत्ता हथिया ली। इसके बाद शुरू हुआ युगांडा के इतिहास का वो अध्याय जिसे सोचकर ही सबकी रूह कांप उठेगी। 4 अगस्त 1972 को उसने साठ हजार एशियाई नागरिकों को देश छोड़ने का फरमान जारी कर दिया और इसके लिए लोगों को मात्र 90 दिन की मोहलत दी गई। 6 फीट 4 इंच ऊंचे काले मोटे शरीर को देखकर जहां बच्चों का कलेजा थकथका उठता था, तो वहीं उनके द्वारा दिए जाने वाले फैसलों का पालन करने में बड़े लोगों का गला भी सूख जाया करता था। एशियाई लोगों को बाहर निकालने के लिए तानाशाह ने आरोप लगाए कि एशियाई लोग युगांडा को एक गाय की तरह धो तो रहे हैं, लेकिन इस गाय के चारा पानी की तरफ कोई ध्यान नहीं दे रहे। देश छोड़ने वाले लोगों पर शर्त थोप दी गई थी कि वे 55 पाउंड से ज़्यादा धनराशि तथा 250 किलोग्राम से अधिक वजन अपने साथ नहीं ले जा सकते। एयरपोर्ट तथा बंदरगाहों से छूटते वक्त प्रवासियों के सामान की कड़ी चेकिंग की जाती थी। एक द, इस दंश को झेलने वाले लोगों ने माना कि यह भी यहूदियों पर हिटलर द्वारा किए गए अत्याचारों से किसी भी प्रकार कमतर नहीं था। जब चेकिंग के दौरान एक महिला एक उंगली में अंगूठी पहनी हुई पाई गई तो जांच कर्मचारियों में महिला की उंगली तक काट दी थी। यह अतेबे एयरपोर्ट की घटना थी। यही नहीं, उसके इसी प्रकार के कुकृत्यों के कारण उसे युगांडा का कसाई कहा जाता है। जॉर्ज इवन स्मिथ ने तो उसके इस कुकृत्यों को समेटने के लिए एक पुस्तक भी लिख डाली थी जिसका शीर्षक था घोस्ट ऑफ कंपाला। इस समूचे घटनाक्रम को लेकर विश्व के बड़े बड़े देशों ने तानाशाह को समझने की कोशिश की, लेकिन वह सब कुछ व्यर्थ रहा। ब्रिटेन के मंत्री जियोफ्री रिपन को idi amin ने बैरंग लौटा दिया और ऐसा ही बर्ताव भारतीय राजनयिक निरंजन सरदेसाई के साथ किया गया।
असंख्य लोगों के उसके इस फैसलों के कारण काफ़ी यातनाएं झेलनी पड़ी। यही नहीं, उसने जितने भी लोगों या विरोधियों को मरवाया, साथ ही साथ उनके शवों के साथ भी बर्बरता करी। शवगृहों में रखे शवों के साथ छेड़छाड़ की घटनाएं रोजाना युगांडा में घटित होती थी। माना जाता है कि उसे शवों के बीच समय बिताने में बड़ा मजा आता था। कहीं कहीं तक पुस्तकों में जिक्र है कि वो मृत व्यक्तियों के लहू का शौकीन था। मुर्दाघर में समय बिताने का उसका उद्देश्य यही होता था। यही नहीं, वह अपने आप को नरभक्षी बताने को अपनी बढ़ाई समझता था। एक बार तो उसने एक फ्लाइट यात्रा के दौरान अपने साथ बैठे अधिकारियों को बताया कि इंसान के गोश्त से स्वाद को मांस नहीं होता। उसके अनुसार यदि आप युद्ध में हैं तो आप अपने घायल साथी को खा सकते हैं, क्योंकि भुखमरी से बचने का इससे आसान तरीका कोई नहीं है। स्त्री व्यसन का तो वह बहुत बड़ा शौकीन तानाशाह था, जिसे सरफिरा तक कह देते हैं। उसके ठहराव के समय उसके हरम में 20 से 30 स्त्रियां शामिल थीं। वह जिस स्त्री को पाने की लालसा एक बार पाल लेता था तो उस स्त्री के घर परिवार वालों का नामो निशान मिटा देता था। कहते हैं कि उसकी छह बीवियां तथा तैंतालीस बच्चे होने के बाद भी उसके पास पब्लिक डोमेन में है। उसकी पांचवी बीवी के प्रेमी के सर को कलम कर उसने अपने फ्रिज में रखवा दिया था और जब रानी क्योलावा की नज़र इस पर पड़ी तो वह बेहोश होकर गिर पड़ी थी। इसके बाद जब यूसुफ लुल्ले ने जब उन्नीस सौ उनहत्तर में तख्ता पलट किया तो उसे लीबिया में शरण लेनी पड़ी। इसके बाद भागते हुए वह सऊदी अरब पहुंचा, जहां जिहाद में उसकी मृत्यु हो गई।